मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने आज पाटली कुत्रा खेल परिसर में अठारवी राष्ट्रिय अंतर जिला जूनियर एतलेटिक्स दो हजार टेइस का उद्धाटन किया। इस अफसर पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि यह बहुत खुशी की बात है कि बिहार में पहली बार राष्ट्रिय अंतर जूनियर एतलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। सभी राज्यों के खिलारी इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए आये हैं। सब्सक्राइब के लिए बाहर भी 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 बहुत खिलारी इसमें भाग ले रहे हैं। गीर में अंतराष्ट्रिय स्तर का स्पोर्ट्स अकैडमी, क्रिकेट स्टेडियम एवं खेल विश्व विद्याले का निर्मान कराया जा रहा है। इसको लेकर 740 करोन रुके की लागत से काम हो रहा है। वर्ष 2002 में हम जब स्वर्गी अश्रधी अटल बिहारी बाजपेई की सरकार में रेल मंत्री थी तो हमने खिलारियों के लिए रेलवे में नौकरी देने का निर्नय लिया था। देश में पहली बार खिलारियों को रेलवे में नौकरी देने की शुरुआत हम लोगों ने कराई थी। विहार में वर्ष 2012 से लेकर अब तक 235 खिलारियों को सरकारी नौकरी दी जा चुकी है। अभी ग्रेट थरी में नौकरी दी जा रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम लोगों ने निर्नय ले लिया है कि आने वाले दिनों में राष्ट्री या एवं अंतराष्ट्री अस्तर पर मेडल जीतने वाले खिलारियों को बिहार प्रशासनिक सेवा, स्दीम, बिहार कुलिस सेवा, डीस्प या समकक्ष में सीधे नौकरी मेडल लाव, नौकरी पाव इस प्रतियोगिता में शामिल होने वाले सभी खिलारियों को मैं शुप कामनाय देता हूं और उनके उज्ज्वल भविष्य की कामना करता हूं। Athletics Federation of India के अध्यक्ष श्री अदिल्ले सुमारिवाला ने संबोधित किया। ओलंपिक बोल्ड मैडलिस्ट श्री नीरच चोपड़ा ने भी वीडियो कॉन्फरेंसिल के माध्यम से कार्यक्रम को संबोधित किया। काम हम लोगों ने कुरूब करवाया। इस बाद को जाने हैं। आप जब यहां भी काम करने का मौका मिला है विहार में तो आप समझ देजे सोच लिया है आगे के लिए कि अब जो भी होगा अभी तक को हम लोग ग्रेड तीन में दे रहे थे अब हम लोगों इने सोच लिया है कि जो फूब आगे पढ़ने पाले होंगे उनको नौकरी देंगे सीधे और उनको बनाएंगे हम लोग के समझे ग्रेड वन का यानि बिहार कुसास्ति सेवा और बिहार कुलिस सेवा में और सीधे कोई पढ़न नहीं वो जीत करके जाएंगे फटक जीतने पर इन पिहार के उतकरिस्ट खिलाडियों को सीधे हम लोग अगर चाहेंगे तो उनको नौकरी दे देंगे आप उसको समझ लिए ग्रेड वन के स्टक पर बिहार के खिलाड़ों को हम दे देंगे यह लोगो ने सोछ लिया है आप पहले को देख रहे थे जो ग्रेव दीन में आप ग्रेड एक तक क्याना ही में तो आप पूंदेंगे तो इसलिए को करना चाहते हैं कि आँच बंछ करितने लोग झाल